Hi everyone, welcome back. ये है festive series का पार्ट सेकंड पार्ट। फर्स्ट में मैंने आप सबके साथ शेयर किया था ज्वेलरी haul और इस पार्ट में मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी makeup haul, जो भी makeup प्रोडक्ट मैंने festivals के लिए लिए हैं। इनमें से कुछ makeup प्रोडक्ट मैंने MAC के स्टोर से लिए हैं। MAC का कोई भी प्रोडक्ट मैंने फर्स्ट टाइम परचेज़ किया है, इससे पहले मैंने MAC का कोई भी प्रोडक्ट कभी भी यूज नहीं किया है, तो मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस है कि मैं MAC के प्रोडक्ट यूज करूँगी। कुछ प्रोडक्ट मैंने NYKAA सेल से लिए हैं और कुछ प्रोडक्ट मैंने नियो के स्टोर से लिए हैं। वो मैं आपको वीडियो में साथ के साथ बता दूंगी कि कौन सा प्रोडक्ट मैंने कहाँ से लिया है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ MAC के प्रोडक्ट जो मैंने MAC के स्टोर से लिए हैं, क्योंकि MAC के कुछ प्रोडक्ट मैंने NYKAA से भी लिए हैं और कुछ प्रोडक्ट मैंने MAC के स्टोर से लिए हैं। जो स्टोर से लिए हैं वो मैं आपको दिखा देती हूँ। उसमें सबसे पहले लिया है मैंने MAC का फाउंडेशन। MAC का जो फाउंडेशन आता है स्टूडियो फिक्स, ये काफ़ी टाइम से मैं ट्राई करने का सोच रही थी। NYKAA पे इस पर कुछ डिस्काउंट मिल रहा था, बट मैंने NYKAA से ये इसलिए नहीं लिया कि फर्स्ट टाइम मैं ये फाउंडेशन परचेज़ कर रही थी तो ऑनलाइन शेड का पता नहीं लगता कि मेरी स्किन टोन पर कौन सा शेड जाएगा, इसलिए मैंने ये MAC के स्टोर से लिया। और ये एन सी ट्वेंटी फाइव मेरी जो भी स्किन टोन है उस पर बिल्कुल परफेक्टली ये जा रहा है कि अप्लाई करने के बाद बिल्कुल नहीं लग रहा है कि आपने कुछ अप्लाई किया है। और मैंने ये अभी तक एक बार ही ट्राई किया है, एक बार जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है मुझे काफ़ी अच्छा लगा है, बट इसको मैं आगे कंटिन्यू तीन चार बार जब अप्लाई करूँगी तब पता लगेगा कि ये फाउंडेशन कितना अच्छा है या ऑक्सीडाइज तो नहीं होता, क्योंकि फाउंडेशन में जनरली प्रॉब्लम ये होती है कि फाउंडेशन बहुत जल्दी ऑक्सीडाइज हो जाते हैं। तो इस टाइप की इस फाउंडेशन में देखते हैं कुछ प्रॉब्लम आती है या नहीं आती है। और ये मैंने मिनी साइज़ लिया है क्योंकि फ़र्स्ट टाइम ले रही थी तो इसलिए मैंने मिनी साइज़ लेना ज़्यादा बेटर समझा। और ये मुझे मिला है सेवनटीन हंड्रेड का और इस पर कोई भी डिस्काउंट मुझे नहीं मिला। और नेक्स्ट मैंने लिया है MAC का ये फिक्सर। ये भी मैंने इसके काफ़ी रिव्यूज़ देखे हैं, बहुत सारे इन्फ्लुएंसर को देखा है इसको ट्राई करते हुए, उसके बहुत ही अच्छे रिव्यू मैंने हमेशा वीडियोस में देखे हैं। तो इसको मेरा ट्राई करने का काफ़ी टाइम से मन था, तो अब की बार मैंने ये वाला फिक्सर भी ले लिया। ये फिक्सर मुझे मिला है नाइनटीन हंड्रेड का, इस पर भी कोई डिस्काउंट नहीं था। मैंने ये ओरिजिनल वाला लिया है और इसका जो भी नॉर्मल साइज़ आता है वो मैंने लिया है। इसका मिनी साइज़ भी आता है, बट फिक्सर का मैंने आ, इसका जो स्टैंडर्ड साइज़ आता है वो मैंने लिया है। तो इसको देखते हैं, ट्राई करते हैं कि ये कैसा है और जितने अच्छे इसके रिव्यूज़ सुने हैं ये उतना अच्छा है या नहीं है। अगर मुझे ये अच्छे लगते हैं ये सारे प्रोडक्ट के रिव्यू मैं बाद में आप सबके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने NYKAA से क्या-क्या लिया है। उसमें सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ मस्कारा कि आ, मैंने ये मस्कारा लिया है क्लिनिक का। ये मस्कारा थोड़ा सा कॉस्टली है, मैं कहूँगी थोड़ा सा नहीं काफ़ी कॉस्टली है, क्योंकि इसके लिए जो प्राइस मैंने पे की है वो की है twenty two hundred, two thousand two hundred rupees. और एक मस्कारा के लिए बहुत ज़्यादा एक बड़ी अमाउंट होती है ये। और इस पर मुझे NYKAA पे भी कोई डिस्काउंट नहीं मिला, सिर्फ इसके साथ मुझे क्लिनिक का ये लोशन फ्री मिला है। और ये मस्कारा परचेज़ करने का मैंने क्यों लिया या क्या रीज़न था कि मैंने इसको परचेज़ करने का सोचा, उसके पीछे की स्टोरी मैं आपको बताती हूँ। मेरी यंगर सिस्टर क्लिनिक का मॉइस्चराइज़र यूज़ करती है, तो उसने NYKAA से लास्ट टाइम जो क्लिनिक का मॉइस्चराइज़र मंगाया था उसके साथ उसको ये वाले मस्कारा का जो छोटा साइज़ आता है वो उसको फ्री मिला था। और मैंने एक दिन वो मस्कारा ट्राई किया, क्योंकि जब भी मैं मस्कारा यूज़ करती हूँ जैसे लोरियल के, मेबलिन के, NYKAA के मस्कारे नो डाउट अच्छे आते हैं, अच्छे से आपकी आईलैशेस को वॉल्यूम देते हैं, बट कुछ टाइम के बाद मेरी आइज़ को वो इरिटेट करने लगते हैं। मैं स्पेक्स पहनती हूँ, मेरी आइज़ बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, तो कुछ टाइम के बाद मुझे ऐसे लगने लगता है एक दो घंटे के बाद कि मेरी आइज़ में डस्ट आ रही है, तो उससे मेरी आइज़ से हल्का हल्का पानी आने लगेगा या रेड हो जाएगी आइज़ या इचिंग हो जाएगी। तो इसलिए मस्कारा मैं बहुत ही ओकेजनली यूज़ करती हूँ। उस दिन मैंने क्लिनिक का मस्कारा अप्लाई किया और इवनिंग तक, मतलब अप्लाई करने के बाद मुझे बिल्कुल लगा ही नहीं कि मैंने आई लैशेस पे कुछ भी अप्लाई किया, और शाम तक मेरी आइज़ में कोई इरिटेशन नहीं हुई, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, कोई इचिंग नहीं हुई। तो उस दिन के बाद मैंने सोच लिया था कि मुझे क्लिनिक का ही मस्कारा मंगाना है, इसलिए मैंने ये मस्कारा मंगाया। आपकी भी आइज़ अगर सेंसिटिव है या आपको भी आइज़ में इस टाइप से इचिंग की प्रॉब्लम हो जाती है या आपकी आइज़ थोड़ा सा रेडिश हो जाती है, तो इस मस्कारा को आप डेफिनेटली ट्राई देके देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छा मस्कारा है। और नेक्स्ट जो मैंने लिया है वो मैंने लिया है ये मेबलिन का कंसीलर। मेबलिन का जो ये एज रिवाइंड कंसीलर आता है बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। इसको मैं four to five time repurchase कर चुकी हूँ। इसमें भी जो मेरा शेड है वो है मीडियम। और ये इंस्टेंटली अगर आपको लगता है कि आपका अंडर आई एरिया आपको लग रहा है कि हल्के हल्के डार्क सर्किल है या डल लग रहा है, फेस डल लग रहा है, बिल्कुल इंस्टेंट आपके फेस को एकदम ब्राइट करता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। और जब इसको आप स्कार्स पे, अंडर आई एरिया में, अपनी नोज ब्रिज पे आप इसको अप्लाई करते हैं तो बिल्कुल एक ग्लो सा आपके फेस पे आ जाता है, बहुत ही ब्राइट ब्राइट फेस लगता है। मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है ये वाला जो मेबलिन का कंसीलर आता है। इसका जो नॉर्मल कंसीलर आता है, जो इसकी एक बेसिक रेंज आती है, वो भी नो डाउट अच्छा आता है, बट मुझे एज रिवाइंड जो इसका कंसीलर आता है मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है ये। और नेक्स्ट मैंने ली है MAC स्ट्रोब क्रीम। इसका मैंने मिनी साइज़ लिया है, ये भी मैं काफ़ी टाइम से यूज़ करने का सोच रही थी एज ए हाईलाइटर की बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। इसके भी जैसे MAC फिक्सर के रिव्यूज़ मैं आपको बता रही थी कि मैंने बहुत सुने थे कि बहुत ही <clears throat> सॉरी कि बहुत अच्छा आता है, ऐसे इस स्ट्रोब क्रीम के भी मैंने सुने थे कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है, तो इसलिए ये मैंने मिनी साइज़ में ली है कि एक बार इसको ट्राई करके देखते हैं, अगर अच्छी लगी तो फिर इसको आगे कंटिन्यू करेंगे। इसका बड़ा साइज़ मैंने इसलिए नहीं लिया कि हाइलाइटर मैंने एक दो बार परचेज किए हैं जो मतलब ऐसे ही रखे रहे, क्योंकि हाइलाइटर मैं बहुत ही ज़्यादा कम यूज़ करती हूँ कि ऑफिस वगैरह में मैं हाइलाइटर यूज़ नहीं करती। और फिर आ, कोई भी मैरिज फंक्शन है या क्लब नाइट है तो मतलब ओकेजनली ही कभी-कभी यूज़ हो पाता है, तो इसलिए मैंने ये स्मॉल साइज़ में ली है कि एक बार इसको यूज़ कर लेते हैं, अगर बेस्ट हुई तो फिर इसको हम कंटिन्यू करेंगे। और नेक्स्ट मैंने लिया है ये कलर बार का ब्यूटी ब्लेंडर और ये मुझे मिला है ओनली नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, वन थर्टी रुपीज़ समथिंग इसकी एम आर पी थी। यहाँ पे इसकी एम आर पी कहीं मेंशन है क्या? One ninety nine, one ninety nine इसकी एम आर पी थी और ये मुझे नाइन्टी नाइन रुपीज़ का मिला है, फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट पे आया था। वैसे अभी मेरे पास ब्यूटी ब्लेंडर था बट मैंने सेफ साइड पहले से ही मंगा के रख लिया कि काफ़ी अच्छा डिस्काउंट आया है तो ब्यूटी ब्लेंडर भी ले लेते हैं। तो ये थे प्रोडक्ट जो मैंने NYKAA से लिए थे। और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने न्यू के स्टोर से क्या-क्या लिया है। न्यू के स्टोर पे तो गई तो थी मैं एक लिपस्टिक लेने, मुझे शुगर की एक न्यूड शेड में कोई लिपस्टिक चाहिए थी, तो लिपस्टिक ना लेके वहाँ पे मैंने कलर बार का ये फिक्सर ले लिया। मुझे एक लिपस्टिक लेनी थी शुगर की और शुगर का मुझे फिक्सर लेना था, शुगर का फिक्सर और उसका मुझे प्राइमर लेना था। तो वो तो वहाँ अवेलेबल नहीं था फेस्टिव सीजन की वजह से। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि festivals में जो प्रोडक्ट्स होते हैं बहुत ही जल्दी आउट ऑफ स्टॉक हो जाते हैं। तो मुझे शुगर का ना फिक्सर मिला ना मुझे शुगर का प्राइमर मिला, फिर मैंने लिपस्टिक भी नहीं ली। तो वहाँ पे उन लोगों ने जो एसेज होते हैं वहाँ पे उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि आप कलर बार का फिक्सर एक बार लेके देखिए, काफ़ी अच्छा आता है। तो उन्हीं के सजेशन पे मैंने ये फिक्सर ले लिया। मैंने कहा चलो ट्राई करके देख लेते हैं। और फिर मुझे प्राइमर भी लेना था तो कलर बार का ही मैंने प्राइमर भी ले लिया। उसका रीज़न ये था कि उन्होंने मुझे बोला कि अगर आप कलर बार के दोनों प्रोडक्ट लेते हैं तो आपको हम कॉम्प्लीमेंट्री ये पाउच इसके साथ फ्री देंगे। तो ये पाउच मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था, नियॉन पिंक कलर में है, बहुत ही अट्रैक्टिव सा है ये आप देखिए, और काफ़ी अच्छा साइज़ है कि जैसे आप ट्रैवल करते हैं तो इसमें आपके जो भी makeup प्रोडक्ट है वो आराम से आ जाएंगे। तो फिर मैंने ये ले लिया कि कलर बार भी काफ़ी अच्छा ब्रांड है और एक बार ट्राई करके तो देखना बनता है, तो इसलिए कलर बार का मैंने प्राइमर लिया। इसको भी मैं फर्स्ट टाइम ट्राई करके देखूँगी कि ये कैसा है। और ये फिक्सर भी, ये फिक्सर मैंने MAC का जो फिक्सर लिया उससे पहले मैं इसको ले चुकी थी। फिर जब मैं MAC के स्टोर पे गई, मुझे फाउंडेशन लेना था तो उसके साथ मैंने फिक्सर भी ले लिया कि MAC का फिक्सर भी ले लेते हैं। तो इन दोनों को मैं यूज़ करूँगी और इन दोनों में मतलब मुझे क्या इनके प्रोज लगते हैं, क्या कॉन्स लगते हैं, वो मैं डेफिनेटली आप सबके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और कुछ makeup प्रोडक्ट लिए हैं मैंने myntra से, वो मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैंने myntra से क्या क्या लिया है। उसमें मैंने लिया है ये लिवोन। लिवोन मैं यूज़ करती हूँ हेयर वॉश करने के बाद, हेयर्स कई बार कंडीशनर अप्लाई करने के बाद भी बहुत ही फ्रिजी से हो जाते हैं, तो ये लिवोन का सीरम मैं यूज़ करती हूँ, मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। तो जो मैं यूज़ कर रही थी वो फिनिश होने वाला था, बिल्कुल इतना सा बचा हुआ था, तो इस पर भी कुछ डिस्काउंट मिल रहा था myntra पे, तो मैंने ये ले लिया। हाँ, इस पर I think forty to fifty percent discount मिल रहा था, इसलिए मैंने एक लिवोन का सीरम लिया myntra से। और myntra से ही एक मैंने लिया है एसेंस का आई लाइनर।
ये वाला आईलाइनर, और ये मुझे नाइन्टी नाइन रुपीज़ का मिला है, बट ये मैंने अप्लाई करके देखा, मैं आपको दिखाती हूँ। ये आप देखिए बहुत ही ज़्यादा लाइट है। ये मैंने तीन बार यहाँ पे देखिए स्वाइप किया है और उसके बाद भी इसका प्रॉपर शेड नहीं आ रहा है। जैसे कलर बार के हम यूज़ करते हैं तो एक बार ही आप स्वाइप करते हो तो बहुत ही अच्छे से उसका शेड आता है। तो ये मुझे इतना अच्छा नहीं लगा और इसको मैं रीपर्चेज़ कभी नहीं करूँगी। इसको भी पता नहीं मैं यूज़ करूँगी या नहीं करूँगी। और जो लास्ट प्रोडक्ट है आज की वीडियो का वो है ये क्लियर जेल मस्कारा। ये वाला मस्कारा ये किस ब्रांड का मैंने लिया है, यहाँ पे ये लोग ऐसे स्टिकर लगा देते हैं, मेरी याद भी नहीं है मैंने किस ब्रांड का लिया है, इसको मैं वीडियो में मेंशन कर दूंगी। और ये नो makeup लुक क्रिएट करने के लिए ये भी मैं काफ़ी टाइम से लेने का सोच रही थी कि हल्का सा जब ये जो भी मैं मस्कारा यूज़ कर रही थी, जब मेरी उससे आईज इरिटेट हो जाती थी, मैंने कहा क्लियर जेल मस्कारा ले लेती हूँ, उसको मैं अप्लाई करके देखती हूँ रेगुलर बेसिस पे। वैसे भी नो makeup लुक ज़्यादा मैं क्रिएट करती हूँ ऑफिस के लिए, तो उसके लिए मैंने ये लिया था। ये टू हंड्रेड रुपीज़ समथिंग का मुझे मिला है। इसका भी लिंक मैं नीचे वीडियो में दे दूँगी, अगर आप भी क्लियर जेल मस्कारा देख रहे हैं तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। मैंने इसे पहले ट्राई नहीं किया, बट इसके रिव्यूज़ वगैरह पढ़ के मैंने ये मंगाया है, तो आप भी एक बार इसको चेकआउट कर सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो, मेरे सारे makeup प्रोडक्ट जो मैंने festivals के लिए लिए हैं। आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.